नमस्कार, मैं हूं देवांशु, आप देख रहे हैं News4Nation. Bihar में इस साल चुनाव होने हैं और इस बार chandrashekhar ravan की पार्टी भी bihar चुनाव में दस्तक दे चुकी है। दरअसल आपको बता दें कि chandrashekhar ravan की पार्टी bihar के सभी 243 सीटों पर चुनाव लड़ने की तैयारी कर रही है। हमारे साथ बात करने के लिए the great bhim army party के अध्यक्ष हैं Amar Azad जी। ये पहले chandrashekhar ravan के साथ हुआ करते थे, लेकिन अब ये नहीं है और अकेले चुनाव लड़ने जा रहे हैं bihar विधानसभा चुनाव में। आपने क्यों छोड़ा उनका साथ? सबसे पहले मेरा सवाल भी यही है, क्योंकि chandrashekhar ravan की जो पार्टी है आज़ाद समाज पार्टी, वो 243 सीटों पर चुनाव लड़ने जा रही है। पहले जो शुरुआती दौर में देखा गया उनका संगठन था bhim army, आ, उसके आप प्रदेश अध्यक्ष थे। आखिर क्या वजह रही कि आपने उनका साथ छोड़ दिया और अब अकेले चुनाव लड़ेंगे?
देखिए, कोई भी संगठन और पार्टी वन मैन आर्मी से नहीं चलता है। और जिस ये संगठन की जो पॉलिसी थी वो बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर में, अंबेडकर के रास्ते पर चल रही थी। तो कोई भी पार्टी तो आप समता, समानता और बराबरी पर विश्वास नहीं करेंगे, आप दलितों में ही जातिवाद करेंगे। चंद्रशेखर अगर खुद जातिवाद करेंगे तो वो कैसे वंचित समाज के लोगों को बाबा साहेब के द्वारा लिखा संविधान के संवैधानिक अधिकार दिला पाएंगे। और रही पार्टी की बात, चुनाव की बात, तो bhim army संगठन था, उसके अनुसार हम लोग जुड़े थे। और ये बगैर किसी से पूछे हुए पार्टी बना लेना और उसमें सिर्फ एक जाति के लोगों को रखना, केंद्रीय कमेटी में एक जाति के लोगों को रखना, bihar में एक जाति के लोगों को रखना, तो कहीं ना कहीं ये सिद्धांतों के खिलाफ था, इसलिए हम लोग हट गए। और जो कार्यकर्ता है उसको तरजीह नहीं देना, जो गरीब कार्यकर्ता थे, जो झंडा ढोते थे, बहुत सारे ऐसे ज़िले में पूरा विरोध हो रहा है सोशल मीडिया में, तो ये चंद्रशेखर को दिखाई नहीं दे रहा है। और वो तानाशाह, वो सोचते हैं कि ये जो पार्टी और संगठन है हमारा है, हमारे पिताजी का है, तो हम लोग बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर के नाम पे जुड़े थे, किसी व्यक्ति विशेष के नाम पे नहीं जुड़े थे।
मेरी जब उनसे बातचीत हुई थी तो उन्होंने कहा था कि बहुजन हिताय बहुजन सुखाय का नारा देते हुए उन्होंने अपनी पार्टी का आगाज़ किया है और जो भी स-, समाज में जो वंचित हैं, जो शोषित हैं, उनके खिलाफ आवाज़ उठाना ही उनकी प्राथमिकता है। ये प्राथमिकता आपकी भी है, लेकिन फिर भी सिर्फ ईगो क्लैश की वजह से आपने छोड़ा या कि उनकी जो विचारधारा है उसमें कोई खोट आ गया था?
देखिए, विचारधारा, उनकी विचारधारा में ही खोट आया है। वो मैंने पहले ही बोला, वन मैन आर्मी, वो सोचते हैं कि ऑल इन वन मैं ही हूँ। वो आज़ाद समाज पार्टी के भी राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, bhim army के भी संस्थापक है, स्टूडेंट फेडरेशन के भी संरक्षक, ने जितना भी हो और वही वन मैन रहेंगे। और भी हम लोगों ने उनकी रिहाई के लिए दिल्ली से लेकर करके bihar कई जगह और लाखों रुपया उन पर इन्वेस्ट किया, पर वो, वो मैंने इस बात को नहीं समझ रहे हैं कि कौन कार्यकर्ता क्या कर रहा है। हमारे पास बहुत हमारे जो फ्लोअर हैं bihar के, और bihar की राजनीति का राजनीतिक और भौगोलिक परिदृश्य यहाँ दूसरा है, यहाँ का जातीय समीकरण दूसरा है, पर वो यहाँ भी चाहते हैं कि यूपी के जैसा जाति समीकरण और जातिवाद का यहाँ करें। तो ये bihar में, bihar बुद्ध की धरती है, bihar में चाणक्य ने पैदा लिया है, bihar के लोगों को कोई राजनीति नहीं सिखा सकता है।
लेकिन बीते महीने देखा गया था वो भी दरभंगा आए थे, आप भी दरभंगा गए थे, मुद्दा भी एक था, आंदोलन अलग हुए, हालांकि उस आंदोलन का सकारात्मक पहल भी निकला, जो भी आरोपी थे वो गिरफ्तार भी हुए। तो नहीं लगता कि आप भी दलितों की पॉलिटिक्स करते हैं, वो भी दलितों की पॉलिटिक्स कर रहे हैं, आप एक अलग राह पे चलेंगे, वो एक अलग राह पे चलेंगे, तो कहीं ना कहीं नुकसान जो है वो आप ही लोगों का होगा, दलित पॉलिटिक्स जो bihar में है उसका ही होगा।
तो देखिए, नुकसान होगा तो ये तो मैं हम सोच रहे हैं, हमने उनको बोला था भी कि सभी कोई बैठ कर कर के बातचीत करें, बैठ के बातचीत कर कर करके आप पार्टी को यहाँ लॉन्च करें और पार्टी को चलाएं। पर उन्होंने बोला कि नहीं, जो हम चाहेंगे वही होगा। और दरभंगा की तक की जहाँ तक बात है तो 10 जुलाई को हमने आंदोलन पहले किया था, तो हमें काउंटर करने के लिए bihar के कुछ तथाकथित लोग हैं, 15 जुलाई को चंद्रशेखर को बुलाया गया, यानी कि Amar Azad को काटने के लिए या कंपटीशन के लिए चंद्रशेखर को बुलाना पड़ता है, तो ये आप समझ सकते हैं। और उसकी यही है। और हम लोग वहाँ आंदोलन किए, 10 तारीख को भी मैं गया था, 15 को भी गया था। अगर हमें समाज को नहीं जोड़ना रहता तो मैं 10 को भी, 10 को आंदोलन मैं कर चुका था, हमारा सफल हो चुका था, एसएसपी से हम लोग मिले थे, फिर 15 को भी मैं गया। तो हम लोग कहीं ना कहीं जोड़ने का प्रयास करते हैं। जो बुद्ध ने कहा था कि समाज को तोड़ो, समाज को जोड़ो, तोड़ो नहीं, हमारा ये सिद्धांत है कि हम लोग जोड़ के, पर जो अन्य लोग हैं, जो अगले लोग हैं, जो अगले पंक्ति में, उन्हें भी सोचने की आवश्यकता है कि ये bihar है, तो आप bihar के लोगों को बेवकूफ़ नहीं बना सकते। आप कोई पैसा दे दे, कोई मौर्या होटल में ठहरा दे, तो आप किसी को संरक्षक बना दे, किसी को प्रदेश अध्यक्ष बना दे, तो काशीराम के सिद्धांत पर आप, काशीराम आपको पता है ना, साइकिल से चलते थे, वो बड़े-बड़े होटलों में नहीं रहते थे, फ्लाइट से उनका काफिला नहीं रहता, तो वो समाज के अंतिम पायदान के लोगों तक पहुँचे और उनके साथ बराबरी से बर्ताव किए। पर ये इनमें वो क्वालिटी नहीं है। ये चाहते हैं हाई फाई और वन मैन आर्मी बनना, तो bihar में ऐसा नहीं चलेगा। bihar में हम लोग खदेड़ देंगे। हम लोग महागठबंधन के साथ बात हुई है, हम लोग उनका ये वोट काटने के लिए यहाँ आए हैं। आप वोट काटने के लिए यहाँ जब ऑलरेडी बहुत सारी पार्टियाँ हैं, तो आप उनसे बात क्यों नहीं कर रहे हैं?
चलिए मैं अब, अब आपकी फ्यूचर प्लानिंग के बारे में बात करूंगा। जब से सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया था आरक्षण को लेकर, तब से लेकर आप, तब आप patna यूनिवर्सिटी में पढ़ाई करें, तब से लेकर आज तक आप patna की सड़कों पर कई आंदोलन में शिरकत कर चुके हैं, कई आंदोलन में मैंने आपको देखा है। अब आगे आपकी क्या प्लानिंग है? चुनाव होने हैं, क्या किसी सीट से आप चुनाव लड़ने जा रहे हैं? क्योंकि बिना चुनाव के आप कब तक इस तरह से करिएगा?
नहीं, देखिए, हम लोग 10 साल से हम लोग आरक्षण और संविधान के लिए, समानता के लिए हम लोग लड़ाई लड़ रहे हैं। सभी के लिए लड़ाई लड़ रहे हैं, तो इस बार हम चुनाव लड़ेंगे। और जो है देखिए, दो एक धारा है, एक जो अम्बेडकरवादी विचारधारा है, एक मनुवादी विचारधारा है, और जो एक एनडीए है, यूपीए है, तो bihar में महागठबंधन जो मजबूत है, तो हम लोग उन्हीं को मजबूत करेंगे। और महागठबंधन से हम लोग राजगीर है या फुलवारी शरीफ, दो तीन सीट है हम चूज किए हैं, वहाँ से हम लोग ज़्यादातर, राजगीर हमारा गृह जिला है, तो वहाँ से चुनाव लड़ने की हमारी संभावना है।
हम्म।
और जो महागठबंधन के जो बड़े लीडर हैं उनसे बात चल रही है, हम लोग चुनाव लड़ेंगे और सदन में भी जाएंगे और मजबूती से वंचित समाज का आवाज़ को रखेंगे।
ये the great Bhim army party के अध्यक्ष Amar Azad हैं, जो कभी chandrashekhar azad के साथ हुआ करते थे, लेकिन आज उनका दामन या कहें कि आज उनके साथ नहीं है और अब ये प्लानिंग कर रहे हैं कि आगामी bihar विधानसभा चुनाव में महागठबंधन के टिकट पर चुनाव लड़े। फिलहाल अभी तक के लिए इतना ही। आप देखते रहिए News4Nation।